सुप्रभात, सभी को नमस्कार, सभी का स्वागत भारतीय योग संस्थान वेस्ट एनक्लेव जिला से चलाई जा रही इस सुंदर लाइव योग कक्षा में। आज फ्राइडे हमारी स्पेशल एफिशिएंसी क्लास युवा साधिका प्रियल हमारे साथ। तो आइए शुरू करते हैं आज की सुंदर एफिशिएंसी क्लास। शुरुआत सबसे पहले सूक्ष्म क्रियाओं से। दोनों पांव सामने, दोनों हाथ पीछे रखकर पंजों को अधिक से अधिक आगे पीछे करेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा मेरी ओर फिर अपनी ओर करते जाएंगे। अपनी क्षमता का ध्यान रखेंगे, घुटने दबा कर रखेंगे। करेंगे जी, करते जाएं, करते जाएं। पूरा प्रयास हो, पांव की एक एक मांसपेशियां प्रभाव में आए। अब दोनों पंजों को गोलाकार घुमाएंगे एक साथ। पुनः ध्यान रहे घुटने हमारे दबे रहें। करेंगे करेंगे, दूसरी दिशा से भी करेंगे। एड़ी पंजे मिलाकर करेंगे। अब दोनों पांव को थोड़ा एक फीट खोलकर दोनों पंजे एक साथ आसन पर लगाएंगे। वेरी गुड। करेंगे करेंगे, करते जाएं अंदर बाहर अपनी स्पीड से। करिए करिए करिए, सब लोग करेंगे। सूक्ष्म क्रियाएं बढ़िया होंगी तो उसके बाद आज जो हमने एफिशिएंसी क्लास करनी है वो अच्छी कर पाएंगे। फिर से एड़ी पंजे मिलाएं, पाँव को अंदर खींचें, फिर बाहर खोलें, फिर दूसरे पाँव को खींचें। एड़ी हर बार अपने हिप से लगाएंगे। एक बार राइट, एक बार लेफ्ट, राइट और लेफ्ट अल्टरनेट करते जाएं।
अब दोनों पांव से एक साथ करेंगे, पीछे हाथों का सहारा ले लेंगे और दोनों पांव एक साथ अंदर की ओर लेकर आएंगे। वेरी गुड। वापिस आ जाएं, हल्का विश्राम, सामान्य श्वास। विश्राम के वक्त आंखें बंद। बटरफ्लाई के लिए एड़ियां निकट लेकर आएंगे, दोनों हाथों से पंजों को क्लैंप करेंगे और दोनों घुटनों को ऊपर नीचे करना प्रारंभ करेंगे। रीढ़ को, गर्दन को लगातार सटा के रखें, निकट से निकट रखें। चेहरे पर प्रसन्नता रखें। हर बार कोशिश घुटने आसन के निकट पहुंचे, छू जाएं, अति उत्तम। वेरी गुड बेटा, बहुत बढ़िया। पांव के जोड़, रीढ़ की गोटियां, सर्वाइकल भाग पूरी तरह प्रभाव में। करिए जी करिए, पूरा प्रयास गर्दन रीढ़ को सीधा रखने का, पूरी मस्ती के साथ तितली की भांति करते जाएं, करते जाएं। बार बार एड़ियां आगे खिसकने का प्रयास कर रही हैं, लेकिन आपने लगातार उनको अपनी ओर खींच के रखना है। धीरे धीरे आ जाएंगे वापस। पाँव को सीधा करें, रिलैक्स। पुनः एड़ी पंजे मिलाएं। पद्मासन के लिए पहले दाहिनी टांग मोड़ें, एड़ी को नाभि के बाईं ओर स्थित करें, फिर बाईं टांग मोड़ें, एड़ी को नाभि के दाईं ओर स्थित करें। दोनों हाथ ज्ञान मुद्रा में। कमर गर्दन पुनः एक बार सीधी, आंखें कोमलता से बंद। गहरे लंबे श्वासों का अभ्यास। आनंद पूर्वक धीरे धीरे श्वास को छोड़ना और धीरे धीरे श्वास को भरना। होठों पर मुस्कान, मन को शांत एकाग्र होते हुए महसूस करें।
कितने भाग्यशाली हम सब ईश्वर कृपा से एक नया दिन देखने का अवसर मिला है। आइए इस दिन की शुरुआत इस अमृत वेला में सुंदर योग साधना से करें। योग साधना के दौरान केवल शरीर नहीं बल्कि मन से, दिमाग से भी हम पूरी तरह क्रियाओं में रहेंगे। पूरी सजगता के साथ क्षमता को ध्यान रखते हुए अपनी क्रियाएं करेंगे। तीन बार ओम ध्वनि, एक बार गायत्री मंत्र सभी मिलकर करेंगे परिवार के साथ, दो और एक के अनुपात में। भरिए गहरा लंबा श्वास। तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। हे प्राण, पवित्रता और आनंद के देने वाले प्रभु, आप सर्वज्ञ और सकल जगत के उत्पादक हैं। हम आपके उस उत्तम पाप विनाशक व ज्ञान स्वरूप तेज का ध्यान करते हैं जो हमारी बुद्धियों में प्रकाशित रहता है। आप सदैव हमारी बुद्धियों में प्रकाशित रहें और हमें सत्कर्मों की ओर प्रेरित करते रहें। मुस्कुराते हुए धीरे से पद्मासन खोलें, थोड़ा पाँव को विश्राम दें। फ्राइडे स्पेशल क्लास है आज हमारी, प्रियल हमारे साथ है।
बिना सहारा लिए आसन के ऊपर खड़े हो जाएं। कोशिश करें जी। एक बार बिना सहारा लिए बैठ जाएंगे, फिर से खड़े हो जाएंगे। पुनः एक बार बैठें, पुनः एक बार खड़े हो जाएं। एक अंतिम आवृत्ति, फिर से बैठें, खड़े हो जाएं। रिलैक्स। सामान्य श्वास। थोड़ा सा जॉगिंग करेंगे, अपने घुटनों को ऊपर नीचे करेंगे, साथ में उंगलियों को खोलेंगे, बंद करेंगे। हल्की हल्की स्पीड भी बढ़ाएं, लेकिन क्षमता को ध्यान में रखकर करेंगे। हर बार कोशिश एड़ी मेरे हिप्स को छुए। बुजुर्ग साथी केवल अपने आसन पर खड़े होकर धीरे धीरे करेंगे। अब आगे पीछे चलेंगे, हाथ को ऊपर करके धीरे धीरे चलेंगे। चलिए चलिए चलिए। अब दाएं बाएं करते हुए चलेंगे। दोनों हाथों को जैसे कटी चक्रासन करते हैं ऐसे दोनों हाथों को करिए लेफ्ट राइट में। धीरे धीरे वापस। हल्का विश्राम, सामान्य श्वास, रिलैक्स। आज जो हम एफिशिएंसी क्लास करने वाले हैं वो हम सूर्य नमस्कार के ऊपर करने वाले हैं। सूर्य नमस्कार हम प्रतिदिन करते हैं, शायद ही कोई दिन हो जिस दिन हम सूर्य नमस्कार मिस करते हों। तो उसी सूर्य नमस्कार के जो बारह पोस्चर हैं, जिसमें से पांच पोस्चर हमारे रिपीट होते हैं, तो सही मायने में सात ही पोस्चर हैं। तो उन सात पोस्चर में कैसे हम रुकने की क्षमता बढ़ाएं, कैसे उसको हम सही तरीके से करें ताकि जो प्रतिदिन हम कर रहे हैं उससे हमें और लाभ मिले। सूर्य नमस्कार अपने आप में पूर्ण आसन कहलाता है। शरीर के सभी अंगों को प्रभावित करता है। ये छोटी से छोटी मांसपेशियां हो, अंग हो, बड़े से बड़ी मांसपेशियां अंग हो, सबको ये प्रभावित करके पुष्ट करता है। तो इतनी बढ़िया क्रिया है, तो क्यों ना इसके अंदर हम परफेक्शन लेकर आएँ, क्यों ना इसको और एफिशिएंट ढंग से करें। तो आइए उसी की शुरुआत करते हैं, उसी के लिए तैयारी करते हैं। प्रियल हमारे साथ है, फिर भी आप अपनी क्षमता को ध्यान में रखकर करेंगे।
कहीं पर भी आपको थकान लगे, कोई क्रिया में मुश्किल लगे, बेचैनी लगे, आप आसन पर बैठें, लेटें, जब सामान्य हो जाएं पुनः हमारे साथ शामिल हों। चलिए जी, अब इसके अंदर सबसे पहले प्रणाम मुद्रा तो जनरली हम कर लेते हैं। जो सेकंड स्थिति होती है जिसमें हाथों को ऊपर लेकर जाते हैं, सबसे पहले उसकी बात करते हैं, ताड़ासन। तो इसमें अपनी एड़ियों को मिला लीजिए पहले और दोनों पंजों को खोल दीजिए। अब ये आसन हमारा सही हो, दूसरी स्थिति बढ़िया बने, इसके लिए दोनों हाथ पहले अपने शरीर के साथ हैं, एक बार प्रणाम मुद्रा में लेकर आएं और धीरे धीरे दोनों भुजाओं को ऊपर लेकर जाएं, तानते हुए लेकर जाएं। अब ताड़ आसन के अंदर ये बोलते हैं कि हमारा दोनों भुजाएं ऊपर रहेंगी, एड़ी भी उठा देते हैं। अब इसके अंदर हमने एड़ियां नहीं उठानी है। अब इसके अंदर हमने क्या करना होता है, इसके अंदर अपने कंधों का दबाव गर्दन सहित पीछे की ओर करना होता है। थोड़ा पीछे करें, जैसे उष्ट्रासन में हम झुकते हैं पीछे, तो धीरे धीरे थोड़ा ज़्यादा प्रयास करें। पहले हमारा जो भारतीय योग संस्थान में बताते थे कि पीछे नहीं झुकना होता ज़्यादा, लेकिन बाद में इसमें चेंज हुआ, अब आप पीछे झुक सकते हैं। लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा जो ध्यान रखने वाली बात है, चाहे वो ताड़ासन हो, कलाई जो है वो बिल्कुल भी ना मुड़े। गलती जो होती है सबसे ज़्यादा वो कलाई मुड़ जाती है। देखिए आप एक बार खींचे उसको और यहाँ पर सामान्य श्वास लेते रहें। जब जाना होता है तब श्वास भरकर जाना होता है, और जब वापस आते हैं तो श्वास छोड़ कर आते हैं, लेकिन जब रुकते हैं तो श्वास लेते रहते हैं, छोड़ते रहते हैं। तो यहाँ पे देखिए कलाई बिल्कुल सीधी है। अब थोड़ा सा और पीछे की ओर झुकिए कमर से, भुजाएं कान के साथ रहेंगी, कान से आगे नहीं आएंगी, या तो कान के पीछे या कान के साथ। अब घुटने यहाँ पर कई बार ढीले छोड़ देते हैं हम, हम सोचते हैं कि हाथ खींच रहे हैं, लेकिन घुटने ढीले पड़ जाते हैं, घुटने भी हमारे पूरी तरह खिंचे रहेंगे। अब एक बार धीरे धीरे साइड से दोनों भुजाओं को वापस ले आइए तानते हुए। तो जब तक आपका ताड़ासन बढ़िया नहीं होगा तब तक आपकी दूसरी स्थिति जो सूर्य नमस्कार की है ये स्थिति हमारी बढ़िया नहीं बनेगी। तो इसलिए आपने ताड़ासन एक ऐसा आसन है जिसको आप दोपहर में, शाम में जब आप कोई काम कर रहे हैं तो बीच बीच में आप ऊपर कर सकते हैं इस आसन को। इसी ताड़ासन को बढ़िया करने के लिए एक दो और आसन है, जैसे तिर्यक ताड़ासन है। एड़ी पंजे मिलाएं, दोनों हाथों को क्लैंप करें और सर के ऊपर रखें दोनों हथेलियों को, और धीरे धीरे अब कोहनियों को खोलें, खींचे ऊपर भुजाओं को, कोहनियां सीधी और साइड में जैसे धीरे धीरे त्रिकोण आसन करते हैं ऐसे साइड में झुकेंगे। अब ये जो फ्लेक्सिबिलिटी आएगी, जब कंधे हमारे सही होंगे तब हम दूसरी स्थिति में रुक पाएंगे सूर्य नमस्कार की। तो ये तिर्यक ताड़ासन भी सूर्य नमस्कार में आपकी हेल्प करता है। अब इसमें देखिए भुजाएं बिल्कुल कान के साथ हैं, जरा सा भी आगे की ओर झुकाव नहीं है। कोहनियां बिल्कुल सीधी हैं, उंगलियां पूरी तरह अंदर की ओर खिंची हुई हैं। सामान्य श्वास में आंख बंद करके रुकें। वेरी गुड बेटा। धीरे धीरे आएंगे मध्य में, फिर से एक बार गहरा श्वास भरें और श्वास छोड़ते हुए बगल से लेफ्ट साइड में झुकेंगे। ये देखिए, बहुत बढ़िया। धीरे धीरे आएंगे मध्य में, पुनः खींचेंगे ऊपर और तानते हुए साइड से भुजाओं को वापस लेकर आएंगे। सामान्य श्वास, रिलैक्स। अब जो तीसरी स्थिति होती है, अब उसके अंदर जब दूसरी स्थिति बढ़िया होगी तभी आपकी तीसरी स्थिति भी बढ़िया होगी। एक बार दोनों हाथ सामने लेकर आएं, हथेली का रुख साम नीचे की ओर, कंधों के सामने। अब धीरे धीरे दोनों भुजाओं को ले चलें आकाश की ओर, खींचें ऊपर से ऊपर। अब जो तीसरी स्थिति हमारी है उसमें कमर का उपयोग करना है, हाथ का उसमें कोई भी काम नहीं है, पांव का उसमें कोई भी काम नहीं है, केवल और केवल नाभि के पीछे जो कमर का निचला भाग होता है उसमें उसका काम है। तो पहले आपकी भुजा पीछे जाएगी दूसरी स्थिति में, जैसे पीछे की ओर आपने कर रखा है, थोड़ा और पीछे की ओर झुकेंगे, ये देखिए। और फिर जब आप झुकेंगे बिना हाथ हिलाए कमर से झुकेंगे, कमर को उपयोग करना है और कोई भी अंग नहीं हिलाना। आगे झुकिए धीरे धीरे, ये देखिए। अब इसमें इतना इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि आपके हाथ छुएं। अब यहाँ पर सबसे पहली चीज़ तो जो घुटने हैं ये मुड़ जाते हैं, इसको नहीं मोड़ना। भुजा गर्दन के साथ, तो यहाँ पे जो कमर है उसका उपयोग होना है। ये आसन आपका तभी बढ़िया होगा जब रात को आप हल्का भोजन करेंगे।
जब सुबह आप स्नान करके जुड़ेंगे और प्रतिदिन आप योग से जुड़ेंगे, अदरवाइज ये जो स्थिति है इसमें बड़ा मुश्किल होगा। बहुत कोशिश करने के बाद भी उंगलियां छूने में बड़ा टाइम लगता है, हथेली छूने में और ज़्यादा टाइम लगता है और माथा छूने में तो और भी ज़्यादा टाइम लगता है। अब धीरे धीरे ऊपर लेकर जाएंगे। अब इसकी क्रिया को पाँच से सात बार करेंगे, बिना रुके करेंगे। करिए जी, तो इससे आपकी कमर के अंदर और ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी आएगी। लेकिन जिनको सर्वाइकल है, जिनको कमर का दर्द ज़्यादा है, उनको ये स्थिति थोड़ी अवॉइड करनी चाहिए। वो करें तो ज़्यादा देर रुके नहीं, और ज़रा सा भी उनको लगे दर्द ज़्यादा हो रहा है, वहीं पर आप इस स्थिति को अवॉइड करें। ज़रूरी नहीं कि हमने सारी की सारी बारह की बारह स्थितियां करनी होती हैं। कोई स्थिति ना हो तो उससे पहले की या उसके बाद वाली स्थिति में रुकना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए, जब नीचे जा रहे हैं तो कलाई बिल्कुल सीधी रह रही है। घुटने सबसे पहले ध्यान रखना है घुटनों का, फिर ध्यान रखना है हमने कि हमारी कलाई सीधी होते हुए नीचे जाए। करते जाएं जी, ऊपर नीचे करते जाएं, रुकना नहीं है, धीरे धीरे। Very good. और चेहरे पर बिना तनाव। अब देखिए उंगलियां लगा करके अब रुकिए थोड़ा, पेट को थोड़ा अंदर खींचिए, संकुचित कीजिए। फिर ध्यान रहे घुटने को पीछे धक्का देना है, यहाँ से थाई की मांसपेशियों को पीछे धक्का देना है और पेट को साथ साथ सिकोड़ना है आपने। भोजन ध्यान करेंगे, नहाकर आएंगे तो ये क्रिया बढ़िया होगी, बार बार मैं बता रहा हूँ। श्वास भरते हुए ऊपर लेकर जाएं, खींचे ऊपर और साइड से दोनों भुजाएं तानते हुए नीचे ले आएं, रिलैक्स। तो हमने दूसरी स्थिति की बात की, तीसरी स्थिति की बात की, जिसके अंदर हमारे को कमर का उपयोग करना है, पेट का, जैसे हम प्रतिदिन करते हैं। पेट के आसन अगर हम बढ़िया करेंगे, मोटापा थोड़ा कम होगा, ऑब्वियसली हमारी कमर जो है ज़्यादा झुक पाएगी। अब जैसे मैं भाई अभ्यास ज़्यादा है, अगर आगे झुकता हूँ जैसे, तो अगर आप देखेंगे भुजाएं कान के साथ हैं, धीरे धीरे जैसे। अब ये देखिए ऐसे, जिसको लगता है कि मेरे हाथ भाई हिल रहे हैं, भाई आगे जा रहे हैं, वहीं रुक जाएं। कमर का उपयोग करना है। देखिए भुजाएं कान के साथ, फिर आपने उंगलियां लगानी है, फिर उसके बाद हथेली लगानी है। अब देखिए घुटने बिल्कुल सीधे हैं, बीस उंगलियां एक लाइन में आ गई हैं। अब आपने पेट को सिकोड़कर माथा लेके जाना है घुटने के निकट, सहजता के साथ।
और धीरे धीरे ही आपको ऊपर आना है। फिर आपने खींचना है ऊपर। ये स्थिति आपकी धीरे धीरे बनेगी, लेकिन समय लगेगा। प्रतिदिन का अभ्यास करेंगे तभी होगी आपकी स्थिति। सामान्य श्वास। अब जो तीसरी चौथी स्थिति है, और इसमें फिर हम चक्रों का भी ध्यान रखेंगे। चौथी स्थिति में एक बार जाएं ऊपर और जब नीचे जाएंगे तो दोनों थैलियां आपको अपने राइट पंजे के दाएं बाएं करके राइट पांव को पहली बार पीछे लेके जाना है। देखिए राइट पांव पीछे जाएगा ये। अब यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो गलती मेरे को मैं देखता हूँ, ये जो हथेली है यहाँ पर, अब इसको जो है पूरी तरह से नहीं जमाते। ये जो हथेली है पूरी तरह से जमनी चाहिए ऐसे पूरी। कई बार क्या करते हैं, कोई मुट्ठी बना लेते हैं, कई बार क्या करते हैं थोड़ी सी उंगली करते हैं, इस पर केवल आधी हथेली लगाते हैं। तो यहाँ पर आपका ये पूरी हथेली जमनी चाहिए और ये आगे नहीं लेके आनी, आपकी ये पंजे के साथ में सीध में होनी चाहिए पंद्रह उंगलियां। ये ध्यान रखना है आपने। एक्यूप्रेशर के फायदे तभी मिलेंगे, आपने करते जाना है जी क्षमता के हिसाब से। तो यहाँ पर आपने रुकना है। फिर आपने क्या गलती इसमें होती है, ये घुटना जो पीछे का है इसको हम नीचे आसन पर लगा देते हैं। नए साधक केवल लगाएं, लेकिन ये घुटना हवा में रहे आपका। ये जो कर्व जो बना हुआ है ये थोड़ा मुड़ सकता है, इसकी कोई बात नहीं, लेकिन घुटना आसन से ना लगे। तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। अब इसी क्रिया को एक बार पीछे ले, ये पाँव को पीछे लेके जाएं दूसरे को भी। तो ये जैसे हमने किया राइट साइड में, जब वापस आते हैं हम तो दूसरी ओर से करते हैं। तो अब की बार राइट पाँव को आगे लेके आइए यहाँ पे। अब ये देखिए, अब फिर से पंद्रह उंगलियां एक लाइन में है, पांचों उंगली मिला के रखनी है। और फिर देखिए ये वाला जो घुटना है, अब इसके अंदर जितना ये पंजा पीछे जाएगा आपका, अपने आप स्थिति बढ़िया बनेगी। कई बार क्या करते हैं हम, पंजा बहुत आगे होता है, अगर आगे होगा पंजा तो कमर हमारी ऊपर की ओर रहती है। कमर अगर ऊपर की ओर रहेगी तो इसका प्रभाव पूरा नहीं आएगा। फिर इसके बाद आपने गर्दन को भी पीछे करना है जितना संभव हो सके। एक बार वापस आ जाएं और थोड़ा खड़े होकर विश्राम ले लें। सामान्य श्वास। जितने भी स्थितियां हम बता रहे हैं ये सारी रिपीट होती हैं। सात स्थितियां हमारी, जो कि हमारी सात की सात स्थितियां वो आपकी इंडिविजुअल रहेंगी, पांच स्थितियां रिपीट होती हैं। तो आपने जो कंसंट्रेशन करनी है वो सात स्थितियों पर ही करनी है मेन। अगर वो सात हमारी है, बाकी तो रिपीटिशन ही है। और पहली स्थिति जो होती है उसमें प्रणाम मुद्रा होती है। एक बार प्रणाम मुद्रा की भी बात करते हैं। प्रणाम मुद्रा में आएंगे। अब यहाँ पर जो है दोनों ये हाथ मिलकर के अंगूठे भी ऐसे मिल जाएंगे, पांच उंगलियां, और ऐसे करके ये दोनों कोहनियां जो है एक लाइन में आएंगी। इसको थोड़ा सा ऊपर हल्का, ये जो कोहनियां है ये पूरी एक लाइन में आएगी। यहाँ पर हल्का सा गड्ढा होता है वहाँ पर आपके अंगूठे ये होंगे और इस प्रकार से आपकी एक सीध में ये आएगी। हल्का सा ये देखिए ऐसे ये मुड़ेगा, ये हाँ ये देखिए, ये प्रणाम मुद्रा की स्थिति है। दोनों हथेलियां आपस में दबानी दबनी चाहिए, लाइक प्रेशर होना चाहिए दोनों का हथेलियों का, उनमें ऐसा नहीं कि गैप हो रहा है। और जब इसी स्थिति में रुकते हैं तो मुस्कुराहट जरूर होनी चाहिए चेहरे पर, पूरे सूर्य नमस्कार में होनी चाहिए। और ध्यान जो है जब यहाँ पर हम रुकते हैं आज्ञा चक्कर पर होना चाहिए। आज्ञा चक्कर जहाँ पर हम तिलक लगाते हैं, बिंदी लगाते हैं। देखने में बिल्कुल सरल क्रिया लग रही है कि बिल्कुल मुश्किल नहीं है, लेकिन जब हम कर रहे होते हैं हमारा मन इधर उधर जाता है। उसकी जगह हमने कोशिश करनी है कि हमारा ध्यान आज्ञा चक्कर पर हो। इस पर्टिकुलर पोस्चर में रुकने से तनाव दूर होता है हमारा, डिप्रेशन जैसी समस्या खत्म होती है, योग के प्रति, सूर्य नमस्कार के प्रति हमारी रुचि उत्पन्न होती है। तो हर चीज़ को चाहे उसमें कई बार लगता है इसमें तो कोई हमारा जोर ही नहीं लग रहा, इसमें तो बिल्कुल इजी है, तो उसमें हम थोड़ा सा इजी आकर के उसको ढीला छोड़ देते हैं, टाइम नहीं लगाते। लेकिन ये भी हमने समय लगाना है और पूरी तरह से ध्यान लगाना है हमने, तो इसको भी आपने इम्पोर्टेंट समझना है। तो हमने पहली स्थिति की ये बात की, दूसरी की बात की, तीसरी की बात की, फिर उसके बाद है चौथी की भी हमने बात की। पांचवी जो स्थिति होती है हमारी, अब उसके लिए चलते हैं। एक बार आसन पर बैठ जाएं, बैठ करके विश्राम ले लें। बीच में अगर आपको थकान लगे कभी भी आप बैठ सकते हैं। सामान्य श्वास। अब एक बार फिर से चौथी स्थिति में आएंगे, बैठ बैठ करके आ जाएं एक बार अपने हिसाब से। ये देखिए एक पाँव ये आगे आ गया। ये देखिए चौथी स्थिति हमारी, पंद्रह उंगलियां एक लाइन में है, पीछे आपका ये है, घुटना उसका ऊपर हवा में है। तो जब पांचवी स्थिति में जाएंगे, जिसको हम पर्वताकार बोल सकते हैं, ये जो दूसरी टांग, अब पहली टांग को बिना हिलाए जाना है उसको, और यहाँ पर जाकर के उसी टांग के साथ में ये जाकर के सट जाएगी। अब इसमें गलती सबसे ज़्यादा क्या करते हैं, इस पाँव को आगे ले आते हैं। अब एक दो बार मैं बोलता हूँ कि पाँव नहीं हिलाने, तो उसके बाद वो हाथ को पीछे लेके चले जाते हैं। बात तो एक ही है, मेन बात यह है कि हमने जो गैप है पंजे का और हथेली का, वो बराबर मेंटेन जितना हो गया उतना मेंटेन करके रखना है आपने। अब यहाँ पर आपने इस पर्टिकुलर पोस्चर में एड़ी लगाने की कोशिश करनी है। ये देखिए एड़ी जो है अभी हल्की सी, अगर आप देखोगे आधा सेंटीमीटर पौना सेंटीमीटर हल्की सी उठी हुई है, लेकिन आप धीरे धीरे अभ्यास करेंगे, जैसे हम खड़े हो जाते हैं बिल्कुल वैसी स्थिति जो है एड़ी की आपकी बननी चाहिए कि जैसे हम खड़े हो रहे हैं तो खड़े होने पर एड़ी पूरी तरह आसन पर लगती है, ऐसी स्थिति। वेरी गुड, देखिए ये देखिए बिल्कुल अब की बार प्रियल की एड़ी पूरी तरह से आसन पर लग गई। अब ये धीरे धीरे कोशिश करनी है आपने। हम सोचते हैं इससे क्या फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि प्रभाव तभी आएगा जब हमारी एड़ी आसन पर लगेगी। प्रयास लगातार होना है। अब फिर इसमें गलती क्या करते हैं, जब ये होती है फिर हमारी उंगलियां खुल जाती हैं, हाथ की हथेली जो है ये खुल जाती है और ठुड्डी यहाँ पर कंठकूप में लगनी है। थायराइड ग्रंथियाँ प्रभाव में आएंगी, महिलाओं के लिए बहुत उपयोगी है। और ये शेप देखिए, पूरी तरह वी शेप है यहाँ पर। ऐसे आपने वी शेप बनानी है अपनी। स्टार्टिंग में आपकी यू शेप बनती है, लेकिन धीरे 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 अभ्यास से जब एड़ियाँ लगनी स्टार्ट हो जाती हैं तो वी शेप बन बन जाती है। अब एक बार धीरे से पैरेलल आ जाएंगे और शिथिल आसन अपने दोनों थैलियों को ठुड्डी के नीचे रखकर विश्राम ले लेंगे। ठुड्डी के नीचे या गर्दन को लेफ्ट या राइट में घुमा लें और पंजों को दाएं बाएं, एड़ियों को बाहर की ओर करें, पंजे को अंदर की ओर करें। रिलैक्स, सामान्य श्वास। तो अभी आपको जो है ये छोटी छोटी जो चीज़ें हैं उसके बारे में बताया जा रहा है। फिर उसके बाद हम सूर्य नमस्कार करेंगे। आज हम केवल और केवल सूर्य नमस्कार ही करने वाले हैं, अपनी क्षमता से ज़्यादा बिल्कुल नहीं करेंगे। एक बार फिर से यहाँ पर आ जाएंगे पर्वताकार स्थिति में, अभी जिसकी बात कर रहे थे, अब उससे अगले वाली स्थिति में पहुँचेंगे। फिर ये देखिए यहाँ पर फिर से स्थिति आ गई आपकी। वेरी गुड बेटा। अब जब यहाँ पर इससे अगली स्थिति में आते हैं तो ये है पांचवी स्थिति। अब जो छठी स्थिति, अब जो जिसमें हम लेके आते हैं, छठी स्थिति होती है अष्टांग प्रणाम। तो पांचवी और छठी के बीच में भारतीय योग संस्थान एक आपकी अलग स्थिति होती है, वो आएंगे पैरेलल। अब ये देखिए बिल्कुल धीरे धीरे यहाँ पर आएंगे पैरेलल। अब यहाँ पर शरीर आपका पूरा एक लाइन में आए, थोड़ा सा ये देखिए, हाँ अब देखिए पूरा यहाँ पर आप जैसे कोण आसन में रुकते हैं ऐसे आपको रुकना चाहिए। ये बड़ी मुश्किल स्थिति है, बड़ा मुश्किल लगता है इसके अंदर रुकना, क्योंकि सारा प्रेशर हमारा हथेली के ऊपर आता है, पंजों पे कम रहता है, हथेली पे ज़्यादा भार आता है। तो आपने धीरे धीरे अभ्यास करना है कि आपकी हथेली फिर से पांचों उंगलियां इसमें ध्यान रखनी है, मिली रहेंगी। जब आपको लगे कि नहीं रुका जा रहा तो थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस करनी है आपने। जैसे अभी एक बार थोड़ा सा हल्का सा घुटने रख लें थोड़ा सा, और एक बार इसमें रुकें, और फिर उसके बाद जब मुश्किल लगे फिर एक बार फिर से आ जाएं पैरेलल, घुटने उठाएं फिर रुकें। तो ऐसे आपने धीरे धीरे अभ्यास को बढ़ाना है। बेटा थोड़ा सा इससे ये उठाओ, हाँ इसको, और आगे गर्दन थोड़ी नीचे, ये हाँ वेरी गुड।
तो ऐसे करके आपने इसमें भी अपनी क्षमता बढ़ानी है। कोशिश करने की हम जब सूर्य नमस्कार करें, हर एक पोस्चर में कम से कम एक मिनट रुकने की हमारी क्षमता हो जाए। डेढ़ मिनट, दो मिनट अगर रुक जाएं अति उत्तम। मिनिमम बारह मिनट का सूर्य नमस्कार जरूर होना चाहिए और हम कोशिश करते हैं और आप करते भी हैं। अब इसके बाद आते हैं अष्टांग प्रणाम में। पहले घुटने लगेंगे। अब यहाँ पर नाभि नहीं लगानी होती। अब आपने इसके बाद आपने अपना चेस्ट लगानी होती है, वक्षस्थल, और फिर उसके बाद फोरहेड लगाइए बेटा। अब यहाँ पर देखिए हिप्स बहुत ज़्यादा ऐसे उठाने नहीं, ज़बरदस्ती नहीं उठाने, एक बार बेटा नॉर्मल पेट। अब यहाँ पर जैसे लेट गए, फिर बस नाभि को अंदर की ओर सिकोड़ना है बस। एक होता है कि आप ज़बरदस्ती जैसे अपने भाई नाभि मंडल को पूरा उठा रहे हैं, तो ऐसा नहीं करना आपने। नॉर्मल भाव जैसे होता है, आपने बिल्कुल सीधे आप लेटे और उसी वक्त आपने नाभि को अंदर की ओर संकुचित कर लिया। जब नाभि को सिकोड़ेंगे तो नाभि हल्की सी ऊपर उठ जाएगी, बस इतना करना है आपने। ऐसा नहीं कि पूरा आपने शरीर को उठाना है। माथा लगाना होता है इसी स्थिति के अंदर आपने, ये देखिए माथा इसमें लगता है, अब ये माथा लगा हुआ है। लेकिन कई बार क्या होता है भाई, किसी को दमा की प्रॉब्लम है, किसी को श्वास लेने में दिक्कत लगती है, तो आपने माथा नहीं लगाना, आप उसमें ठुड्डी लगा सकते हैं। ठुड्डी लगाओ बेटा एक बार, ये देखिए ठुड्डी इसमें ये लग जाएगी, तो यहाँ पे ठुड्डी लगा सकते हैं। अब यहाँ पर भी देखिए कोहनियाँ जो है खड़ी रहेंगी। यहाँ पर कई बार क्या होता है, ये कोहनियाँ जो है शरीर के साथ आ जाती है, इसको खड़ा रखना है, हथेलियाँ शरीर के निकट रहेंगी और यहाँ पर पंजे जो है वो खड़े रहेंगे। ये देखिए पंजे खड़े हुए हैं। जब हम नॉर्मल भुजंग आसन करते हैं तब हमारे पंजे लेट जाते हैं, लेकिन यहाँ पर हमारे पंजे खड़े रहेंगे। ये देखिए ये स्थिति पंजों की आपकी ध्यान रखनी है आपने। और ये जो पर्टिकुलर पोस्चर है इसके अंदर आपको बीच में जैसे आप देख रहे हो, ये जो स्थिति होती है हमारी छठी स्थिति है, तो इसमें आपको आराम भी मिल जाता है सूर्य नमस्कार में, क्योंकि बारह पोस्चर हैं, सब में हम मेहनत करते हैं, एक एक मिनट रुकते हैं। तो यहाँ पर ये पोस्चर जो है देखिए कितना बढ़िया उन्होंने बनाया, बीच में ऐसा पोस्चर रखा कि बीच में आपके पूरे शरीर को कहीं ना कहीं थोड़ा विश्राम भी मिल जाता है। तो आप इसको अनाहत चक्कर इस पर्टिकुलर पोस्चर में माथा लगा सकते हैं, तो ये प्रभाव में आता है। और आपने हर चीज़ में एंजॉय करना है। अब आपको लगता है कि आंखें मेरी बंद हैं, खुली हैं, किसी को पता क्या लगता है, लेकिन आपने आंख बंद करके ही करना है जी आसन, जितने भी हमने करने हैं। और इस बार।